अपने Tabassum Talkies को ज़रूर कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। आदाब, नमस्कार, मैं हूं आपकी अपनी तबस्सुम और आप देख रहे हैं Tabassum Talkies.
ये गलियां ये चौबारा, यहाँ आना ना दोबारा। अब हम तो भए परदेसी, के तेरा यहाँ कोई नहीं, के तेरा यहाँ कोई नहीं।
मैं ना भूलूंगा,
मैं ना भूलूंगी,
मैं ना भूलूंगा,
मैं ना भूलूंगी।
दोस्तों, आज जिस गीतकार की मैं बात कर रही हूँ, उन्होंने कई बड़ी बड़ी फिल्मों में बेशुमार सुपरहिट गाने लिखे हैं, लेकिन उन्हें इस बात की बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है कि उनको उनके नाम से बहुत कम लोग जानते और पहचानते हैं, और वो हैं गीतकार Santosh Anand.
Ek pyaar ka nagma hai, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है।
पाँच मार्च उन्नीस सौ चालीस में पैदा हुए थे Santosh Anand सिकंदराबाद में, एक मिडिल क्लास परिवार में। उन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाई कंप्लीट की और उसके बाद वो मुंबई आ गए और स्ट्रगल करने लगे गीतकार बनने के लिए।
तेरा साथ है तो मुझे क्या कमी है, अंधेरों से भी मिल रही रोशनी है।
Santosh Anand कहते हैं कि मैं मनोज कुमार जी का बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने मेरे ज़ोर कलम को, मेरे कलम की रवानी को देखा और बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया, और सबसे पहले फिल्मों में उन्होंने मुझे ब्रेक दिया नाइनटीन सेवेंटी में, और उस फिल्म का नाम था पूरब और पश्चिम।
पुरवा सुहानी आई रे पुरवा, ऋतुओं की रानी आई रे पुरवा।
Santosh Anand को इस बात की बहुत ज़्यादा खुशी है कि मनोज कुमार ने अपनी ज़्यादातर फिल्मों में उनसे गाने लिखवाए, और वो भी हर रंग में तरह तरह के गाने, और इसकी वजह यह है कि मनोज कुमार ख़ुद एक बहुत अच्छे राइटर और गीतकार हैं।
जिंदगी की ना टूटे लड़ी,
प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी।
ओ जिंदगी की ना टूटे प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी।
Santosh Anand कहते हैं कि हीरे की परख सिर्फ जौहरी को होती है, और ये तो सभी जानते हैं कि जहाँ तक गीत और संगीत का ताल्लुक़ है, राज कपूर जी एक जौहरी की नज़र रखते थे। Santosh Anand को इस बात की भी बहुत ज़्यादा खुशी है कि राज कपूर जी ने भी अपनी कई फिल्मों में उनसे गीत लिखवाए और जो सुपरहिट साबित हुए।
हाँ, मैं हूँ प्रेम रोगी, मेरी दवा तो कराओ। मैं हूँ प्रेम रोगी, मेरी दवा तो कराओ। जाओ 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 किसी वैद्य को बुलाओ, मैं हूँ प्रेम रोगी।
Santosh Anand का पूरा और असली नाम है संतोष कुमार मिश्र, लेकिन अफसोस की बात तो ये है दोस्तों कि ना तो उनकी ज़िंदगी में संतोष है और ना ही आनंद। भरपूर जवानी में किसी वजह से उनकी दोनों टांगें बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी और वो व्हीलचेयर पे आ गए थे और वो आज तक व्हीलचेयर पे हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। Santosh Anand के दो बच्चे हैं, एक बेटी और एक बेटा। बेटे का नाम था संकल्प आनंद और वो बहुत ज़्यादा मन्नतों के और मुरादों के बाद पैदा हुआ था। उनकी बहू का नाम था नंदनी और उनकी एक बेटी भी है सात साल की। Santosh Anand कहते हैं कि कुदरत ने मेरे साथ हर कदम पे मजाक किया। एक दिन मुझे अचानक पता चला, पुलिस ने आके बताया कि आपके बेटे ने और बहू ने अपनी बेटी के साथ आत्महत्या कर ली है। दोनों अपनी बेटी के साथ ट्रेन के सामने कूद गए और अपनी जान दे दी, लेकिन आपकी पोती बच गई है। उफ, किस्मत के खेल भी बहुत निराले हैं। मुझे अपना एक शेर याद आ रहा है, खुद अपना चाक गिरेबां सी रहे हैं हम, खुद अपना चाक गिरेबां सी रहे हैं हम, जीना किसे अजीज़ है पर जी रहे हैं हम। Santosh Anand की भी आजकल बिल्कुल यही दिली कैफियत है।
आँखों में समुंदर है, आशाओं का पानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है।
Santosh Anand पहले प्यार के नगमे लिखते थे और अब जुदाई के गीत लिखते हैं अपने बेटे और बहू की याद में। ऐसी बातें भी मैं आपको बताती रहूँगी, आप देखते रहिए Tabassum Talkies.